राधे राधे दोस्तों, आज कुछ ऐसा हुआ कि हस्बैंड को ट्रैवलिंग के लिए यानी सफ़र के लिए निकलना था और दोपहर से पहले ही निकलना था तो मैंने सोचा कि चलो खाना और नाश्ता एक ही साथ ही बनाना पड़ेगा क्योंकि नाश्ता भी नहीं किया था। तो चलो देखते हैं किस तरीके से मैंने एक घंटे के अंदर बना दिया। तो आप चाहो तो आलू रात को उबाल के रख सकते हो, लेकिन मैंने सुबह उठते ही सबसे पहले आलू ही चढ़ा दिए थे, उसके बाद ही मैंने ब्रश वगैरह किया। तो आलू उबाले हुए हैं और यहाँ पर मैं कई सारी चीज़ें आज बनाने वाली हूँ। बहुत टेस्टी और बहुत ही झटपट सी बनने वाली हैं। तो मैंने यहाँ पर एक प्याज मीडियम साइज़ की काट ली है। यहाँ चार से पाँच टमाटर लिए हुए हैं। तो टमाटर का पहले ऊपर का कुछ हिस्सा काटेंगे और इसके बाद इसके दो टुकड़े करेंगे। और साथ ही आप देख पा रहे हो मैंने लिए हैं उबले हुए मटर और यहाँ पर हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा नींबू लिया हुआ है, लहसुन ली है। तो लहसुन वैसे तो इसमें अगर थोड़ी ज़्यादा होती तो भी चल जाता, लेकिन इतना जल्दी जल्दी एक घंटे में सब कुछ तैयार भी करना है, प्लस नाश्ता भी नहीं किया है अभी किसी ने, तो उसका भी ध्यान में रखना है कि नाश्ता भी टाइम पे बन जाए और लंच भी बन जाए। साथ ही साथ जो हस्बैंड को मुझे पैक करके देना है, जो वो ले जाएंगे सफ़र में, वो भी बन जाए। तो यहाँ पर इसलिए लहसुन इतना ही कट पाया है, छील पाया है क्योंकि छीलने में बहुत टाइम लगता है। तो एक तरफ देखो मैंने प्याज को दो हिस्सों में बांट लिया है और एक तरफ सिर्फ प्याज है और दूसरी तरफ जो है उसमें मैंने लिया हुआ है अदरक वगैरह भी, आलू को मोटा मोटा तोड़ लिया है। अब यहाँ पर जो है गिलास में मैंने आधा गिलास चावल ले लिए हैं। गिलास में चावल अगर बनाएं तो आधा ही भरें और बाकी का पानी से और ऊपर से एक इंच खाली रखें। तो चलो सबसे पहले मैं बना रही हूँ यहाँ टमाटर की चटनी, वो वायरल वाली चटनी जो बहुत आजकल वायरल हो रही है, जिसे आप टमाटर का सालसा भी बोल सकते हो। ये खाने में लगता है बहुत टेस्टी। तो तवा ले लिया है मैंने और दूसरी तरफ कुकर को भी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है क्योंकि उसमें थोड़ा पानी था। तो यहाँ सरसों का तेल डाल के लहसुन, हरी मिर्ची और तीन टमाटर को इस तरीके से उलट करके हमें रख देना है। गैस की फ्लेम को हमें कर देना है मीडियम। अब एक तरफ टमाटर हमारे जब तक होंगे तब तक यहाँ पर सब्जी और चावल हम फटाफट प्रिपेयर कर लेंगे। तो यहाँ पर लिया मैंने दो से तीन चम्मच सरसों का तेल, इसमें डाल दिया है जीरा और इसके जीरा डालने के तुरंत बाद ही प्याज, अदरक और हरी मिर्ची डाल देंगे यहाँ। और प्याज को खूब अच्छे से पकाना है यहाँ पर, जिससे कि इसमें थोड़ा सा ब्राउन वाला, एकदम डार्क ब्राउन जो है ना वो कलर आ जाए, एकदम कच्चापन नहीं रहना चाहिए प्याज में। और जैसे ही प्याज पक जाएगी तो डाल देंगे मसाले, जैसे बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर एक चम्मच और नमक जो है स्वाद के अनुसार, लाल मिर्ची पाउडर ज़रा सा और गरम मसाला भी एक चौथाई चम्मच के जितना। थोड़ा पानी डालेंगे और इसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर। तो एक टमाटर डाला है क्योंकि हस्बैंड भर के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ। और साथ ही टमाटर डालने के तुरंत बाद हम यहाँ पर मटर डाल देंगे। ताज़ा मटर है तो वो ले लो, नहीं तो फ्रोजन ले लो। और अब मटर और इसको टमाटर को पकाना नहीं है, इनके डालने के बाद बस इनको मिला दो मसाले में। इसके बाद हम डाल देंगे मोटे तो तोड़े हुए आलू और आलू को ज़रा देर के लिए बिल्कुल दस सेकंड के लिए फ्राई करेंगे और इसके तुरंत बाद इसमें डाल दूँगी पानी। तो इसमें मैं डाल रही हूँ तीन चौथाई गिलास पानी, यानी एक गिलास से कम, आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा। तो देखो सब्ज़ी में तो सब कुछ अब हो गया है। अब फटाफट से इसे जो चावल है इसको रख देती हूँ, ऊपर से इस तरीके से उल्टा कटोरी ढक दूँगी और ढक्कन बंद करके इसमें हाई फ्लेम में लगा लूँगी तीन सीटी। तो देखो मैं इसको दूसरी तरफ़ ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ, उधर तक तक ये तीन सीटी अभी आ जाएगी इसमें मुश्किल से ढाई से तीन मिनट में। तो इधर जो है ये लहसुन और प्याज अच्छे से हो गया है तो इसे एक गहरे बर्तन में निकाल कर रख दूँगी और टमाटरों को मैं इस तरीके से उल्टा कर दूँगी जिससे कि दूसरी साइड से भी अच्छे से पक सके। तो इनको थोड़ा सा जलने तक पकाना, यानी इस तरीके का जो काला काला कलर है ये थोड़ा डार्क आना चाहिए। तो हस्बैंड तो बोल रहे थे कि मैं पराठा खा भी लूँगा और लेके भी चला जाऊँगा, पर मैंने कहा ऐसे कैसे घर से जा रहे हैं भाई, तो पूरा दिन पराठा खा के कैसे काम चलेगा, पराठा लेके जाइए और लंच करके जाओ, इसलिए मैंने जल, जल्दी से बना दिया। सारा कुछ जो है लंच भी, क्योंकि आप सब तो जानते हो कि मैं डाइटिंग पे हूँ तो मैं लंच डिनर नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा चावल सब्ज़ी रोटी सब उनके लिए बनाया। यहाँ पर मैंने एक दूसरा पैन लिया हुआ है, इसमें थोड़ा सा मैंने तेल डालकर इसमें हल्दी सॉरी इसमें डाली खड़ी धनिया, जीरा, सौंफ और थोड़ा सा नमक डाल करके मैश किए हुए आलू डाल दिए हैं इसमें। अब हम आलू को अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो देखो सब्ज़ी और चावल तो बन गया है उनके लिए, और इधर देखो चटनी की भी तैयारी हो रही है। और यहाँ पर मैं आलू के पराठे देने वाली हूँ। तो आलू के पराठे क्योंकि उनको रात तक खाने रहेंगे, डिनर तक के लिए चलना चलाने हैं, तो इसलिए मैं आलू का मसाला तैयार कर रही हूँ जिससे आलू का पानी ख़त्म हो जाए और आज जो है पराठा ख़राब ना हो। तो यहाँ पर देखो मैंने डाल दिया है आ, मसाले में डाले हैं मैंने धनिया, मिर्ची, अमचूर का पाउडर, गरम मसाला, इतनी चीज़ें ली हुई हैं यहाँ। और अच्छे से इसे मैश करूँगी। लोहे की कढ़ाई में अगर आप इसे मैश करोगे थोड़ा टाइम दे के तो ये बहुत काला काला मसाला बनता है, जो कि बिल्कुल समोसे जैसी फीलिंग आती है और बहुत अच्छा भी लगता है। मुझे तो काला काला मसाला पसंद है, पीला वाला नहीं पसंद है आलू के पराठे में। और इसमें डाल रही हूँ अब लास्ट में थोड़ा सा काला नमक, तो नमक आप थोड़ा ध्यान से ही डालिएगा। अब डाल दूँगी धनिया पत्ता। हमारी जो स्टफिंग है रेडी है, इसको ठंडा होने दूँगी। यहाँ पर देखो क्योंकि हस्बैंड को सफ़र में ले जाना है ना, इसलिए मैं यहाँ टमाटर भी पका कर ही इसकी चटनी दे रही हूँ, अदरवाइज़ कच्चा पीस देती। कच्चा डालूँगी तो लहसुन अदरक वगैरह जो उसमें कच्चा रहेगा तो फिर ये चटनी जो है ख़राब हो जाएगी, डब्बे में बंद होगी, ख़राब होने के चांसेस हैं, क्योंकि गर्मी अभी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो यहाँ टमाटर भी हो गए हैं, टमाटर का छिलका निकाल दिया है और एक गहरे बर्तन में निकाल लिया है। एक चौथाई चम्मच डाल देंगे इसमें सॉल्ट यानी कि नमक, और इस तरीके से हम गिलास से या फिर किसी भी इस तरीके के उल्टी तले से इसे अच्छे से मैश करेंगे। आपके पास मैशर है तो उससे कर लो, आ, मेरे पास मैशर है लेकिन थोड़ा बड़ा है और दूसरे डिज़ाइन का है वो, तो उससे इतना अच्छा मैश नहीं होता, इसलिए यहाँ गर्मा गर्म ही नमक डाल के गिलास से हम मैश करेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। और अब हम इसके बाद में जो हमने प्याज बचा के रखी थी ना काट करके थोड़ी सी, वो डाल लेंगे यहाँ पे। तो अब इसके बाद इसमें ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे और आधा नींबू का रस या ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे। ये जो वायरल वाली चटनी है ना, सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसका टेस्ट तो इतना ही अलग है कि मैं क्या बताऊँ, आप ज़रूर बना के देखना। अब इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल देना है, इसके बाद कर देना है अच्छे से मिक्स। अब ये चटनी लग रही है मुझे काफ़ी गाढ़ी, तो इसमें मैं डालूँगी पानी अपनी ज़रूरत के हिसाब से। आप चाहो तो बिना पानी के भी इसे खा सकते हो। आप इसे पापड़ वगैरह फ्राई करके चिप्स के साथ, जैसे नाचोज होते हैं ना, नाचोज और सालसा के साथ खाते हैं, तो वैसे ही आप जो पापड़ को फ्राई करके इस सालसा के साथ में या चटनी के साथ खा सकते हो। तो यहाँ पर देखो ये चटनी हो गई है रेडी। इसे मैंने एक अलग बोल में निकाल करके रख दिया है क्योंकि किचन में अब इतनी ज़्यादा भसड़ हो गई है, बिल्कुल भी जगह नहीं बची है प्लेटफॉर्म में, तो इसलिए मैं सब कुछ छोटे बर्तन में ट्रांसफ़र करके रख रही हूँ और इनको डाल रही हूँ सिंक में धोने के लिए। तो अब यहाँ पर देखो इसका प्रेशर हो गया है रिलीज़। तो देखो कितनी बढ़िया सब्ज़ी भी बन गई, चावल भी बन गया और मुश्किल से मुझे सब्ज़ी चावल को पूरा बनाने में पाँच मिनट भी नहीं लगे हैं। तो अब देखो यहाँ पे अगर हम चाहे एक लोगों के लिए बनाओ चाहे चार लोगों के लिए बनाओ, बर्तन इतना ही गंदा करना पड़ेगा और इतना ही प्रोसेस करना पड़ेगा। तो सब्ज़ी निकाल ली है, इसमें भी डाल देंगे हरा धनिया। और ये जो आलू टमाटर आलू की सब्ज़ी बनके तैयार हुई है, सच में दोस्तों बहुत अच्छी बनी है। आप अगर इसमें से रसेदार पूड़ियों के साथ, कचौड़ियों के साथ खाने के लिए सब्ज़ी बनाना चाहते हो तो उसमें मटर मत डालना, आलू और टमाटर से बनाना और टमाटर थोड़ा ज़्यादा डालना। तो अब चलो यहाँ पे आटा लगा लेते हैं। तो रोटी और पराठे दोनों के लिए आटा एक साथ ही लगा दूँगी। दो रोटी इसमें हस्बैंड के लिए बना दूँगी और आज मैं नाश्ते में पराठा ही खा लूँगी क्योंकि सब्ज़ी चावल भी मुझे बहुत पसंद है, पर क्योंकि मैं डिनर और लंच कर नहीं रही हूँ तो इसलिए मैं वैसे तो आलू का पराठा मुझे नहीं खाना चाहिए, पर क्योंकि मैं पूरा चौबीस घंटे फिर कुछ खाऊँगी नहीं इस तरीके से खाना कुछ भी हैवी, तो मैं सोचा कि चलो मैं भी आज एक या डेढ़ पराठा नाश्ते में, नाश्ते के रूप में खा लूँगी क्योंकि आलू का पराठा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझसे बिल्कुल नहीं रहा जाता है उसको कि बनाऊँ मैं इतना अच्छा पराठा एकदम मॉइस्ट, वो भी घी का, और मैं बिल्कुल भी ना खाऊँ। तो आटा को एकदम मुलायम लगाएंगे जिससे हमारे पराठे की जो स्टफिंग है वो निकले नहीं। और रोटी के लिए भी मैं आटा मुलायम ही लगाती हूँ। अगर रोटी का आटा कड़क लगाओ तो फिर रोटी भी कड़क ही बनती है, सॉफ्ट नहीं बनती है, भले ही वो फूल जाए। अब यहाँ पर मैं प्लेट में निकाल दे रही हूँ ये स्टफिंग, जिससे कि ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए और रखने में भी, और इस भगो इस बर्तन को भी मैं यहाँ से डिस्कार्ड कर रही हूँ। अब इस स्टफिंग को अच्छे से मैं हाथ से मिला देती हूँ थोड़ा सा, और ज़्यादा बड़े टुकड़े हों आलू के तो उनको थोड़ा सा तोड़ दीजिए, मैश कर दीजिए।
तो चलिए जो है इतनी तैयारी तो हो गई है, ऑलमोस्ट सारी तैयारी हो गई है, लेकिन जो है जैसे तड़का वड़का लगाया है ना, जो मसाला बनाया है, सब्ज़ी छौंकी है, तो उसका तेल चटक चटक के बाहर आ गया है और किचन में मतलब गैस और ये सब काफ़ी गंदा हो गया है। तो पहले मैं एक बार बीच में थोड़ा सा इसको साफ़ कर लेती हूँ स्पॉन्ज की सहायता से, फिर मैं आगे का कार्यक्रम शुरू करूँगी, क्योंकि मेरा मन नहीं लगता है अगर किचन का प्लेटफॉर्म या गैस थोड़ी सी भी गंदी होती है ना, तो मैं इस तरीके से मेरी आदत में है, मैं बीच बीच में पोंछती ही रहती हूँ। अगर तेल चटक के गिर जाता है गैस के ऊपर, मैं उसे तुरंत पोंछने लग जाती हूँ। और अब चलो यहाँ पे हो गया है अच्छे से साफ़, और देखो हमारी चटनी भी बन गई है, आलू का मसाला भी बन गया है, और सब्ज़ी भी बन गई, चावल भी बन गए, आटा भी गूंद गया। अब बचे हैं सिर्फ पराठे बनाना। और सच मानिए दोस्तों, मैंने आ, करीब सुबह के दस बजे के लगभग बनाना इसे शुरू किया था और ये ग्यारह या ग्यारह बज के पाँच मिनट के आसपास में ही बन करके तैयार हो गया था। अब यहाँ पर इस तरीके से इसकी हल्की मोटी लोई तोड़ेंगे। तो सबसे पहले जो हस्बैंड को ले जाने हैं पांच पराठे मैं उनको दे रही हूँ रास्ते के लिए, तो क्योंकि वो घर से लंच करके जाएंगे तो फिर पांच पराठे में हो जाएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले मैंने पांच लोइयाँ बनाई, उनको फ्लैट करके रखा। फिर मैंने जो है मसाले की पांच गोलियाँ बनाई। अब इस तरीके से आप भरो, देखो राइट वाली उंगलियों से आप आटे को पतला करो साइड को, और जो है लेफ़्ट वाले अंगूठे से स्टफिंग को, आलू को दबाते हुए अंदर की तरफ करो। ऐसे आप भरोगे तो आपके पराठे कभी भी फट के बाहर नहीं निकलेंगे। तो पांचों को पहले मैंने इस तरीके से बना के रख लिया है और अब मैं सूखे आटे की सहायता से इनको हल्का मोटा बेलूँगी, बहुत पतला नहीं करूँगी क्योंकि फिर ये बहुत बड़े हो जाएंगे और फिर टिफ़िन में डालने में दिक्कत आती है, इसलिए मैं इनको हल्का मोटा रख रही हूँ और बहुत ज़्यादा सूखा आटा नहीं लगाएंगे। और एक तरफ बेल करके मैं पांचों पराठे किसी थाली या ट्रे में रख लूँगी। अब यहाँ पर दो रोटी भी बेल लेती हूँ मैं जल्दी से। तो यहाँ पर देखो रोटी भी हो गई और अब इसके बाद मैं अपने लिए एक दो दो पराठे बनाऊंगी, जिसमें से एक आधा मैं खा लूँगी। कुछ हस्बैंड भी अभी थोड़ा टेस्ट करेंगे क्योंकि ताज़ा ताज़ा बना रही हूँ तो अभी खाएंगे तो एक अलग बात है। तो दो रोटी खा लेंगे और एक आधा पराठा खा लेंगे। तो यहाँ पर देखो हमारी रोटी भी एकदम बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट सी ये फुल्का बन करके तैयार हो रहा है। सो, आज का जो ये आ, ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई हैं ना फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। आलू के पराठे अगर आप ऐसे नहीं बनाते हो ना, एक बार बना के देखना, चटनी बना के देखना। और जो मैंने आलू मटर की सब्ज़ी बनाई थी ना, वो सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। कभी कभी क्या होता है ना, आप जल्दी जल्दी में बना दो तो बड़ी अच्छी चीज़ बन जाती है, जब आप पूरे मन से बनाओ ना तो शायद वो टेस्ट नहीं आता है। आज मेरे साथ वही हुआ ना, मेरे पास नमक टेस्ट करने का टाइम था, लेकिन सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट बनती जा रही थी। तो देखो मैंने उसी तवे में पहले सेंकी रोटियां भी, दो दो तवा क्यों, वैसे तो ये मेरा पराठे का तवा है, रोटी का तवा मेरा अलग है, लेकिन सोचा कि अब इसी में सेक लेती हूँ। और चटनी बनाने के बाद इस परा इस तवे को मैंने धुल लिया था।
तो कुछ इस तरीके से मैं इस पराठे को सेक रही हूँ। तो कभी भी आप पराठे में ना, जैसे जैसे मैंने अभी दिखाया ना, पराठे को उठा के उसके नीचे मैं डाल रही हूँ घी तेल। इससे क्या होता है, जो पराठे में स्पॉट आते हैं और जो कलर आता है ना, वो बिल्कुल स्ट्रीट वाला आता है। जैसे स्ट्रीट वाले सेकते हैं ना जब पराठा, तो वो नीचे से ही डालते हैं हल्का सा उठा के इस तरीके से। मैंने वीडियोस में देखा हुआ है ब्लॉगर्स की। मैं तो मैंने कभी कभी इसको जब ट्राई किया तो मैंने देखा कि मेरे वाले में भी वैसे ही आ गया, लेकिन मैं अब घी तेल डालने में थोड़ा कंजूसी करती हूँ, इसलिए उतना अच्छा टेक्सचर नहीं आ पाता है। घी से बना रही हूँ इसलिए कितना देखो धुआँ कितना ज़्यादा उठ रहा है तवे में। और ये पराठे घी से बनाओ फिर तेल से बनाओ, दोनों पराठों में यानी घी और तेल में ज़मीन आसमान का अंतर हो जाता है। इतने मॉइस्ट रहते हैं पराठे। मैं जब भी पराठे बनाती हूँ हमेशा घी से ही बनाती हूँ। तो अगर आपके घर में बच्चे हैं तो स्पेशली उनके लिए आप घी के पराठे ही बनाया करो। तो अब यहाँ पर देखो पांच पराठे इस तरीके से बना लिए हैं। एल्यूमिनियम फॉइल में पहले ही रखती जा रही थी और अब कुछ इस तरीके से इन्हें अरेंज कर रही हूँ जिससे कि ये आराम से जो है टिफ़िन बॉक्स में फ़िट हो जाएँ। तो अब देखो यहाँ पर ले लिया है मैंने टिफ़िन और इसमें देखो कितने आराम से ये आ गए। और साथ ही साथ मैं पहले पैक कर देती हूँ। मैंने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि बाद में हड़बड़ाहट में जल्दीबाजी में फिर सही से मैं पैकिंग ना कर पाऊँ, तो पहले मैं हस्बैंड का ये खाना ही पैक कर देती हूँ। और यहाँ एक डब्बे में मैंने डाल दी है चटनी। और अब यहाँ पर सबसे पहले मैं इनकी पानी की बॉटल ले आई हूँ और यहाँ एक झोले में डाल के मैं दे रही हूँ इस तरीके से, तो बैग में डाल लेंगे अपने। बाकी का जो स्नैक्स वगैरह है सफ़र के लिए वो उन्होंने ले लिया है। और मुझे उम्मीद है आज का ये वीडियो और सभी रेसिपीज़ आपने खूब इंजॉय करी होंगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, मेरे पेज को फॉलो करना, वीडियो को लाइक करना। Bye bye, Radhe.